बांग्लादेश में संकट अभी जारी है। प्रधानमंत्री पद से इस्तीफा देने के बाद शेख हसीना भारत आ चुकी हैं। जानकारी है कि वे अगले 48 घंटे में किसी और देश के लिए उड़ान भरेंगी, लेकिन इसमें भी कई पेंच है। बीते दिनों ही उनके लंदन जाने की संभावना थी, लेकिन वहां से इजाजत नहीं मिली। ऐसे में यह भी संभावना जताई जा रही है कि भारत सरकार शेख हसीना को लंबे समय तक भी शरण दे सकती है। हालांकि अभी तक ऐसी कोई आधिकारिक पुष्टि नहीं हुई है। फिलहाल भारत शेख हसीना को लंबे समय तक शरण देने और साथ ही कुछ दिनों की शरण के लिए भी इंतजाम कर रहा है। एक और सरकार उन्हें यूरोप के देश में भी शरण दिलाने का काम कर रही है, लेकिन वहां की मौजूदा स्थिति के कारण इसमें दिक्कतें हैं। शेख हसीना 24 घंटे से अधिक समय से भारत में है और अभी भी इंडियन एयरबेस पर हैं। भारत सरकार उन्हें एक प्रधानमंत्री या राज्य प्रमुख के नाते सभी उचित प्रोटोकॉल दे रही है। सरकारी सूत्रों ने कहा कि हमें ऐसे परिदृश्य के लिए तैयार रहना होगा जहां अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उनके खिलाफ पैदा हो रहे मुद्दों को देखते हुए उन्हें लंबे समय तक भारत में रखना पड़ सकता है। वह कल सैन्य सी एक सौ तीस जे विमान से भारत आई थी। विमान अब वापस चला गया है, लेकिन वह अभी भी यहीं है। वायुसेना और सुरक्षा एजेंसियों ने हिंडन एयरबेस से लेकर सफदरगंज और पालम एयरपोर्ट तक विशेष अभ्यास किया है। अगर शेख हसीना को लंबे समय तक भारत में रहना है तो वह दिल्ली के हिंडन एयरबेस के बाहर कहाँ रह सकती हैं, इसको लेकर भी ड्रिल की गई है। इसके साथ ही अगर शेख हसीना को प्रधानमंत्री मोदी जैसे वीवीआईपी से मिलना होगा तो वह यहाँ और कैसे होगा, इसे लेकर भी तैयारी की जा रही है। गौरतलब है कि शेख हसीना की सुरक्षा भी भारत सरकार के लिए बड़ी चुनौती है, इसलिए उनकी आंतरिक सुरक्षा के लिए एनएसजी कमांडो को तैनात किया गया है। वहीं हिंडन में वायुसेना के गरुड़ कमांडो बाहरी सुरक्षा संभाल रहे हैं। एनएसए अजीत डोभाल पल पल की स्थिति पर पैनी नजर बनाए हुए हैं। एनएसए लगातार इस मामले की जानकारी पीएम मोदी को दे रहे हैं। इस पूरे ऑपरेशन का नेतृत्व एनएसए अजीत डोभाल कर रहे हैं। भारत सरकार राजनीतिक और कूटनीतिक दोनों मोर्चे पर अपनी तैयारी मजबूत कर रही है। विदेश मंत्री एस जयशंकर ने बांग्लादेश के मौजूदा हालात पर संसद को भी जानकारी दी है। शेख हसीना सोमवार से भारत में है। वे बांग्लादेश में पीएम पद से इस्तीफा देने के बाद भारत आई थी। इससे पहले भारत एक अन्य प्लान पर भी काम कर रहा है। सूत्रों का तो यह भी कहना है कि बांग्लादेश की पूर्व प्रधानमंत्री अगले 48 घंटे में भारत छोड़ सकती हैं। वहीं सूत्रों की माने तो हसीना यूरोप के किसी देश में जा सकती हैं। इसके अलावा अन्य देशों से भी उनकी बातचीत चल रही है। ऐसी भी चर्चा है कि वह रूस में भी शरण ले सकती हैं। फिलहाल शेख हसीना को गाजियाबाद स्थित हिंडन एयरबेस के सेफ हाउस में रखा गया है। तो आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। देश और दुनिया की तमाम और यूपी उत्तराखंड की हर छोटी बड़ी खबर के लिए न्यूज स्टेट चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
न्यूज नेशन अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस क्यूआर कोड को स्कैन करें।